जन्हें प्यार से हमने कहा हमेशा सलिल दा जो सिर्फ एक संगीतकारी नहीं थे हम बात कर रहे हैं सलिल चौधरी की सलिल्दा का जन्म 19 नवंबर सन 1923 बंगाल के सोनारपूर गाउं में हुआ इनका बच्पन बंगाल के गाउं हरी नवी में पीता और काफी वक्त इन्होंने असम के चाय के बागानों में बिताया जहां पे इनके पिता डॉक्टर थे ये वह वक्त था जब ये खूब पाश्चात्ते संगीत सुना करते थे और साथ ही भारतिय लोग संगीत भी बश्च्पन से ही इन्होंने बहुत सारी धुने इखटी करी थी इनके पिता के पास संगीत का खजाना था जिसे नन्हा सलिल सुना करता था इनके पिता गाओं वालों और मजदूरों के साथ मिलकर कुछ नाटकों का मंचन भी करते थे तो बच्पन से ही इन खयालों से सलिल्दा बड़े मुतासिर हुए इन्होंने पढ़ाई की कलकत्य के बंगा भाशी कॉलिच से यहां पर राजनीती में इनकी दिल्चस्पी बढ़ी यह कुट इंडिया मूव्मेंट का हिस्सा बने और ग्राजूशन करने के बाद यह लेफ्ट इस खयालों से भी काफी मुतासिर हुए अभी तक यह अंदाजा को इन्हीं लगा पा रहा था कि सलिल चौधरी फिल्मों के जबर्दर संगीतकार बनेंगे और तब वो मोड आया जब इन्होंने इन्जिन पीपल्स थियेटर असोसेशन यानिकी इप्टा की सद्ध से ताली गाउं गाउं जाकर ये नाटकों का मंचन करते थे शुरुआत में ये बतौर बांसुरी वादक काम कर रहे थे पर बात में इन्होंने गाने लिखने शुरू किये गरीब मजदूर के अधिकार की आवाज ये बनने लगे इसकी वज़े से इन्हें काफित छिपके भी रहना पड़ता था कई बार इन पे आक्शन लिया जा सकता था जोकि इन्हें अरेस्ट हो जाने का भी डर रहता था पर वो वक्त भी आया जब इप्टा से इनका मोह बंग हुआ पर सलिल चौधरी ने संगीत और कहानिया लिखनी बनना करी 1953 में एक फिल्म आई थी रिक्षावाला जो कि बांगला भाशा में बनाई गई थी और बाद में इसका हिंदी रुपांतर बना दो भीगा जमीन जो कि बिमल रॉय साहब ने बनाई थी इस फिल्म का संगीत सलिल चौधरी ने दिया था और बिमल रॉय साहब के साथ इनकी गहरी दोस्ती हुई फिल्म मधूमधी का संगीत कौन भूल सकता है पचास साथ के दशक में फिल्मों में बतोर संगीतकार इन्होंने अपने पाउं जमा लिये हाला कि इनकी पहली फिल्म थी परिबॉर्तन जो कि सन 1949 में रिलीज हुई थी इन्हें बेस्ट म्यूजिक डिरिक्टर के आवार्ट से भी नावाजा गया सलेज जौधरी ऐसे गाने बनाते थे जिसमें वेस्टन म्यूजिक और इंडियन म्यूजिक का अच्छा मिश्टन हुआ करता था अच्छों में तुम्हारा ये राज दिल तुम जानो के न जानो लता मंगीश करने कई बार ये बात कही है कि सलिल्दा के गाने सबसे ज्यादा मैंने समझ के गाएं हैं ये वो दौर था जब भारतिय सिनेमा नई मंजिले चू रहा था बिमल रॉय रहे या पर रिशिकेश मुखर जी या रहे गुलजा सब के लिए सलिल्दा ने खूब संगीत दिया जहां एक तरफ बड़े संजीदा गाने दिये वहीं पर इन्होंने जवर्दस कॉमेडी फिल्म्स के लिए भी संगीत दिया सलिल्दा के निजी जीवन की तरफ रुख करें पता चलता है कि इनकी शादी हुई जोती चौदरी से जिनसे ने दो बेटियां हुई और उनकी दूसरी शादी हुई सभीता चौधरी से उनसे भी इने दो बेटियां हुई और एक बेटा सभीता चौधरी खुद एक गाई का रहीं सलिल्दा को 1988 में संगीत नाथक अकाडमी आवाट से भी आवाजा गया था और 5 सितमबर 1995 वो घड़ी लेकर आया जब 71 साल की उम्र में कोलकता शहर में सलिल्दा चौधरी ये दुनिया छोड़ चले गए भारते सिनमा के तिहास में सलिल्दा चौधरी का नाम हमेशा गर्ब से लिया जाएगा महान प्रतिबहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History